साथ्यों आप सभी साक्षी रहे हैं कि मनिपूर और नौर्थ इसके साथ बीते दसकों में पहले की सरकारों ने क्या किया था उनके रवये ने दिल्ली को आप से और दूर कर दिया था पहली बार अटल जी की सरकार के समय देश के इस एहम छेत्र को विकास के रास्ते पर ले जाने की पहल हुई थी आज उनकी उसी पहल को केंद्र सरकार मजबूती से आगे बढ़ा रही है हम दिल्ली को आपके दरवाजे तक ले आए हैं अब पहले की तरह केंद्र के मंतरी और अपसर सरफ फीता काट कर उसी दिन दिल्ली लोट नहीं जाते हैं वो आते हैं तो यहां रुखते हैं आपके बीच रहे कर आपको सुनते हैं आपके सुजाव सुनते हैं आपकी कठिनाईया समझते हैं मैं खुद बीचते साड़े चार साल में करिब तीस बार नौर्थ इस्ट आ चुका हूँ आप से मिलता हूँ बाते करता हूँ तो एक अलग ही सुख मिलता है अनुभव मिलता है मुझे से अपसर से रिट पोर्ट नहीं मागी पड़ती है सिद्धे आप लोगों से मिलती है यह फर्क है पहली की सरकार में और आज बनी हुई सरकार में ऐसे निरंतर प्रयासों की बज़र से अलगाव को हमने लगाव में बदल दिया है आज इनी कोशिशों की वज़र से पुरा नौर्थीश परिवर्तन के बड़े दोर से गुजर रहा है तीस तीस चालिस चालिस साल से अटके हुए प्रोजेक्स पूरे किये जा रहे हैं आपके जीवन को आसान बनाने की कोशिश की जा रहे हैं अगर मैं मनिपूर से ही एक उदारण दू तो यहां के गाउं का नाम भारत की विकास यात्रा में एहम पड़ाव बना है उसे एहम पहचान मिली है साथियों देश के जिन अठारा हजार गाउं को रिकॉर्ड समय में अंधरे से मुक्ति मिली उनमें सबसे आखरी गाउं कांग पोकपी इस जीले का लेईशांग है लेईशांग जब भी भारत के हर गाउं तक बिजली पहुँचाने के अभियान की बात आएगी तो लेईशांग और मनिपुर का नाम भी जरूर लिया जाएगा